भारतीय जनता पार्टी के दुर्ग जिला अध्यक्ष की नियुक्ति होने के चार महीने बाद बनी जंबो कार्यकारिणी में नवनियुक्त जिला उपाध्यक्ष केएस चैहान ने आगामी विधानसभा चुनाव में दुर्ग जिला भाजपा संगठन की भूमिका व तैयारियों सहित राजनीतिक व सामाजिक विषयों पर ग्रैंड एशियन न्यूज से खास बातचीत की है। आइए देखते हैं दुर्ग जिला भाजपा के नवनियुक्त उपाध्यक्ष केएस चैहान से हुई बातचीत के खास अंश।
नमस्कार दर्शकों, ग्रैंड एशियन की इस खास पेशकश एक मुलाकात में एक बार फिर आप सभी का स्वागत है। आज हमारे स्टूडियो में मौजूद हैं केएस चैहान जी। जी हाँ, पहले इनका तारुफ हम जिला मीडिया प्रभारी के रूप में किया करते थे, लेकिन हाल ही में अध्यक्ष जितेंद्र वर्मा ने जो नई कार्यकारिणी की घोषणा की है, चार मंडल में अध्यक्षों की नियुक्ति की है, उनमें इन्हें जिला उपाध्यक्ष की उपाधि मिली है। नए जिला उपाध्यक्ष की उपाधि के बाद ये किस तरह की रणनीति बनाएंगे, आगामी चुनाव को लेकर कैसी तैयारियां करेंगे, इन सब बातों को लेकर हमने इनसे खास चर्चा करनी चाहिए। तो सर, सबसे पहले आपका स्वागत है हमारे स्टूडियो में।
नमस्कार।
सर, मैं जानना चाहूँगी कि पहले आप मीडिया प्रभारी थे और अभी हाल ही में हफ्ता भर पहले ही जो नियुक्त किए गए हैं पदाधिकारी, उसमें आप जिला उपाध्यक्ष घोषित किए गए हैं, तो आपको कैसा लगता है, इसको आप किस रूप में देखते हैं?
देखिए शाहीन जी, ये एक्चुअली पद नहीं है। भारतीय जनता पार्टी पे दायित्व दिया जाता है। दायित्व वो जो पार्टी के प्रति हो, दायित्व वो जो समाज के प्रति हो, अपने ज़िले के प्रति हो या अपने देश के प्रति हो, तो ये दायित्व है। और ये जो दायित्व होता है या पद होता है तो ये टेम्परेरी रहता है। आपका जो वर्क होता है वो परमानेंट होता है। आपकी जो रिलेशंस होते हैं वो परमानेंट होते हैं। व्यवहार जो होता है वो पर वो परमानेंट होता है। जैसे कि हमारे श्रद्धेय अटल बिहारी वाजपेयी जी ने जो एक वर्क किया था, छत्तीसगढ़ को अलग बना दिया, तो वो वर्क जो है अभी कई प्रधानमंत्री आए चले गए, लेकिन वैसा वर्क, वो वर्क याद रह जाता है। तो जैसे हमारे कपिल देव जी हैं, कपिल देव जी ने हमारे को वर्ल्ड कप जितवाया था, तो कई आए लेकिन उनका वर्क याद रह जाता है। आज वो नहीं है, अपना कप्तानी में नहीं है, टीम में भी नहीं है, लेकिन उनका वर्क, उनका अभी तक वो उस वर्क का सम्मान होता है, पद का कभी सम्मान नहीं होता। तो पद से ज़्यादा वर्क मायने रखता है और उसी को करने की हम बहुत अच्छे से चेष्टा करेंगे।
लेकिन ऐसा देखा जा रहा है चौहान सर की पूरी कार्यकारिणी को ही बदल दिया गया है, ऐसा क्यों?
देखिए, नया कप्तान आते हैं तो वो अपने हिसाब से कार्यकारिणी बदलते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है कि वो सिर्फ एक इंसान के ही हाथ में रहता है कार्यकारिणी बदलना। भारतीय जनता पार्टी की रीति नीति ये रही है कि वो पूरी की पूरी टीम काम करती है और पूरी टीम के हिसाब से ही सभी चीज़ें होती हैं और सभी का समन्वय लिया गया है। और बहुत सोच समझ के कोई भी कप्तान होता है तो बहुत सोच समझ के अपनी टीम को सिलेक्ट करता है कि हम मैच कैसे जीतें या हम जिस कार्य के लिए हम हमारे को दायित्व दिया गया है उस उस कार्य में हम लोग कैसे सफल हों, कैसे हम अपने आप की अपन अपने आप को साबित करें। जी।
मैं आप जिला उपाध्यक्ष बने हैं, आप राजनीति परिवेश में शुरू से ही हैं, आपका पारिवारिक भी इसमें रुझान रहा है, आपके पिता भी एक कुशल राजनीतिज्ञ थे।
जी।
छोटे कार्यकर्ता जो जैसे ही पार्टी ज्वाइन करते हैं उनमें भी उत्सुकता रहती है कि उन्हें भी कोई पद पर आसीन किया जाए, तो ऐसे कार्यकर्ताओं को पद कैसे मिले, उनको क्या ऐसा करना चाहिए, कुछ टिप्स एक ऐसा उनको बताएँ आप।
हम्म हम्म। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। खैर मैं इसका विशेषज्ञ तो नहीं हूँ, लेकिन जो हमारे अनुभव हैं खुद के, तो उसके हिसाब से ही दो चीज़ें होती हैं, एक पराक्रम होता है और दूसरा परिक्रमा होती है। तो पराक्रम जो होता है वो सबसे ज़्यादा ज़रूरी होता है। जब आप काम ही नहीं करेंगे, जब आपकी मतलब कोई काबिलियत ही नहीं है, तो आपको हैसियत नहीं नहीं मिलती है। तो आप काम करें और परिक्रमा होती है। परिक्रमा आदमी गलत वे में समझ जाता है कि हम बड़े नेताओं के, बड़ा पदाधिकारियों के हम चक्कर काट रहे हैं, उनके घरों में जा रहे हैं या उनके दफ्तरों में जा रहे हैं, उनसे घनिष्ठता बढ़ा रहे हैं, तो ऐसा नहीं होता है। आप चौबीसों घंटे किसी भी पदाधिकारी या बड़े नेता के पास बैठे रहें तो वो क्या आपको पद दे देगा? नहीं। आपकी काबिलियत को देख के ही जहां पर वो सूट होता है वहां पर वो दे सकता है, क्योंकि उसके ऊपर भी बड़ी जवाबदारी है। तो वो अपनी जवाबदारी अपने मतलब टीम को, मतलब अपने पार्टी को से पहले अपनी निष्ठा रखता है और अपने पद से, अपने दायित्व से पहले निष्ठा रखता है, उसके हिसाब से ही काम करता है। तो परिक्रमा का मतलब ये होता है कि जो आप पराक्रम, जो आप काम कर रहे हैं, तो अधिकतर काम उन तक पहुंच नहीं पाते। और ऐसा राजनीति में या दूसरी जगह में भी होता है कि बीच वाले जो हैं वो हमारे जो उनके काम हैं उनका श्रेय जो है वो खुद ले लेते हैं, तो ये ऊपर तक पहुंचने नहीं पहुंचने नहीं दिया जा सकता। तो परिक्रमा उसका नाम है कि आप अपनी बातें वहां तक पहुंचाएं, भले वो सोशल मीडिया के द्वारा हो, भले वो आ, काम करके हो, और लेकिन कैसे ना कैसे किसी ना किसी थ्रू से उन तक आपकी बात पहुंचनी चाहिए कि ये फला काम मैंने किया है और मेरा कितना एफर्ट लगा है। तो आपको हंड्रेड परसेंट पार्टी जो है, भारतीय जनता पार्टी की मैं बात करूंगा तो भारतीय जनता पार्टी उस, उन कामों को बहुत ज़्यादा तवज्जो देती है और पराक्रम ही मेन होता है। जैसे सोने पे सुहागा, आप सुहागा सिर्फ सुहागा क्या लेके क्या करेंगे, सोना भी होना चाहिए। तो सोने, सोना अगर है तो ही सुहागा डालेगा तो वो तो चमक आएगी, तो बाजार में आएगा, तो खरीदा जाएगा, तो यूजफुल होगा, तो किसी के काम आएगा, वैसे कोई काम नहीं आएगा। तो वो वैसे ही है, पराक्रम भी ज़रूरी है और परिक्रमा भी ज़रूरी है। तो जो कार्यकर्ता है उनको करना चाहिए और एक समझदारी से और एक किसी अनुभवी लोगों से बात भी करनी चाहिए और उसके हिसाब से ही उनको आगे बढ़ना चाहिए।
बहुत अच्छा जवाब दिया आपने। छोटे कार्यकर्ता कैसे पार्टी से जुड़कर पद हासिल कर सकते हैं। राजनीति की बात चल रही तो मैं जानना चाहूँगी, आजकल फिल्मों में खासकर गांधी गोडसे वाली फिल्में भी जो काफ़ी प्रमुखता से इसका मुद्दा भी उठ रहा है और रंग को लेकर भी राजनीति गर्माती है, क्या फिल्मों में राजनीति को लाना कितना सही है या गलत है?
देखिए, मैं तो भारतीय जनता पार्टी की बात करूंगा तो भारतीय जनता पार्टी ना किसी रंग के खिलाफ है, ना किसी कलाकार के खिलाफ है, ना किसी पार्टी के खिलाफ है, ना किसी समुदाय के खिलाफ है। वो खिलाफ है तो गलत चीज़ों के, गलत चीज़ें जो हैं, और गलत चीज़ों में मतलब वो सेंसर बोर्ड भी जो गलत चीज़ें आती हैं वो खुद ब खुद भी वो निकाल देता है। लेकिन आज की डेट में जो जवाबदारी होती है, भारतीय जनता पार्टी का काम होता है कि जागरूकता फैलाना, तो वो जागरूकता आदमी फैलाता है और जनता सब जानती है कि क्या सही है और क्या गलत है। लेकिन क्या होता है कि रियलाइज़ नहीं होता है हमारे को, रियलाइज़ नहीं होता है कि ये सही बात है कि गलत बात है। तो भारतीय जनता पार्टी उस, उन सब चीज़ों को रखती है कि ये क्यों सही है या ये क्यों गलत है, तो उसके हिसाब से जनता को ये लेना चाहिए। और आजकल मतलब जैसे कि हर बिजनेस में भी होता है, आपसी संघर्ष इसमें ज़्यादा होता है। तो कभी-कभी क्या होता है कि आपसी संघर्ष को आप, आ, मतलब बाहरी फ़ायदा उठा के आपसी संघर्ष को भी अपना अपन बढ़ावा दे देते हैं। हो सकता है कि फिल्म वालों का ही इसमें आपसी जो आ, आप बोल सकते हैं कि कंपटीशन हो जाता है, तो वही मतलब इस टाइप की चीज़ें करते हों। बाकी जहाँ तक भारतीय जनता पार्टी का सवाल है, गलत चीज़ें जहाँ भी आएंगी वहाँ भारतीय जनता पार्टी विरोध करेगी, लोगों को जागरूक करेगी और उसका फैसला जनता के ऊपर छोड़ देगी कि आपको ये काम करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, देखना चाहिए या नहीं देखना चाहिए। वो स्व, वो उनकी जनता की स्वेच्छा है।
बहुत अच्छा जवाब था आपका। मैं अब ये पूछना चाहती हूँ और जानना भी चाहती हूँ और आपकी राय भी हमेशा, क्योंकि आप जिला मीडिया प्रभारी रहे थे तब भी अच्छी ही दिया करते थे। प्रदेश में कांग्रेस काफ़ी मजबूत स्थिति में देखी जा रही है, काफ़ी जगह पर परचम उन्होंने लहराया हुआ है। ऐसे में भारतीय जनता पार्टी कैसे पैठ जमाएगी?
डायनासोर का नाम जानते हैं आप,
बिल्कुल सुना।
है ना? तो लाखों वर्ष पहले डायनासोर था, और डायनासोर जो है वो इतना हाहाकार हाहाकार मचा के रखा हुआ था पूरी पृथ्वी में। उन्होंने पूरे डायनासोर एक रात में खत्म हो गए थे पूरी पृथ्वी के, क्योंकि डायनासोर जो है वो बर्फ में चल नहीं सकते। और पूरी पृथ्वी में एक दिन ऐसा हुआ कि दो दिन तक पूरा पृथ्वी जो है वो बर्फ गिरते गई और पूरे डायनासोर एक दिन में खत्म हो गए। तो प्रकृति बहुत संतुलित है, जनता बहुत संतुलित है। जो अगर जिस भी पार्टी या जो भी काम, जो भी नेता जो भी है, वो जैसा काम करेगा वैसे ही उसको परिणाम भुगतना पड़ेगा। और अभी भी हम लोग देख रहे हैं कि इनकी जो एक सर्वे आए, सर्वे रिपोर्ट आई थी, तो उसमें 40% जो चुने हुए प्रति जनप्रतिनिधि थे वो ख़त्म हो रहे थे, मतलब वो हार रहे थे। तो इन्होंने, हमारे मुख्यमंत्री जी ने सभी ज़िलों में करना चालू किया, भ्रमण करना चालू किया। वहाँ पर उनको काले झंडे और काले गुब्बारे भी दिखाए गए और जनता का आक्रोश भी सहना पड़ा और कुछ कहा सुनी भी, मतलब जनता ने कहा कहा और कुछ जनता को उन्होंने कहा। तो ये देख के उनकी जो पॉपुलैरिटी है, जो पहले अभी से तीन चार साल पहले थी, वो आज की डेट में आप निकलेंगे तो और बहुत न अनु अपना अनुसूचित जनजाति वालों को देख लीजिए और बाकी जो निविदा कर्मचारी हैं उनको देख लीजिए, तो अनियमित अनियमित नहीं किया गया है, अनियमित जो कर्मचारी थे उनको नियमित नहीं किया गया है। वो आक्रोश होके सड़कों पे आए। पचास साल के बाद सरकारी कर्मचारियों ने इतना बड़ा आंदोलन किया, इतना बड़ा प्रदर्शन किया, वो ये सब चीज़ें दर्शाती हैं। और लगातार वोट ऑफ परसेंटेज आपके गिरते जा रहे हैं। और अभी भी उन्होंने बोला कि अभी कुछ दिन पहले ही बोला कि मैं मतलब टिकटें कट सकती हैं जो काम ठीक से नहीं कर रहे हैं। तो एक्चुअली क्या हुआ था कि जो जनप्रतिनिधि थे वो जनप्रतिनिधि होने के मतलब वो लायक नहीं थे, लेकिन क्या हुआ कि जो घोषणा पत्र था, कांग्रेस को वोट या जनप्रतिनिधि को देख के जनता ने वोट नहीं दिया था, वोट दिया था उनके घोषणा पत्र को देख के। और घोषणा पत्र का हाल आप देख ही रहे हैं कि एक मंत्री जी ने खुद बोला, टी एस सिंहदेव जी ने, कि घोषणा पत्र के हिसाब से सभी चीज़ें नहीं हुई हैं, उसके हिसाब से मैं अपना इस्तीफा देता हूं। तो आपके खुद के मंत्री बोल रहे हैं। और दूसरी बात यह है कि उस बहती हुई गंगा में जो आपने घोषणा पत्र दिया, घोषणा पत्र को जनता ने वोट दिया था, ना कि कांग्रेस पार्टी को, ना कि उनके जनप्रतिनिधियों को। तो वो जो, तो खरे कौन उतरा? खरे वो उतर ही नहीं सकते। जो दूसरे की नाव में बैठ के चलेंगे तो वो तो अक्सर डूबेंगे ही। तो वही हो रहा है कि जनप्रतिनिधि जहाँ पर भी सर्वे आ रहा है, जहाँ पर भी जो वहाँ पर जो लोकल जो जनप्रतिनिधि अभी विधायक हैं, जनता उनसे बहुत ज़्यादा चिड़ी हुई है। तो इस वजह से जहाँ तक हमारे को लगता है कि भारतीय जनता पार्टी 2023 में बहुत अच्छी बहुमत से अपना परचम लहराएगी।
दुर्ग के चार सीटों में कब्जा जमा पाएगी।
बिल्कुल, क्यों नहीं। यही जो कारण मैंने आपको बताया वही कारण उसमें भी लागू होता है कि दुर्ग, दुर्ग में आप ये देखिए, मतलब गुटी राजनीति बहुत ज़्यादा है कांग्रेस में, एक दूसरे को काटने में लगे हुए हैं। तो यहाँ पर बहुत सारा किया है और अभी नई कार्यकारिणी बनी है और हम बहुत अच्छे से वर्क करेंगे और भारतीय जनता पार्टी का चारों सीटों में हम लोग परचम लहराएंगे।
जिला उपाध्यक्ष रहकर कार्यकर्ताओं को कैसे रिचार्ज करेंगे, क्या रणनीति रहेगी?
देखिए, ये टीम वर्क है, ये टीम वर्क है और कोई भी इंसान, कोई भी खिलाड़ी या कोई भी कार्यकर्ता या पदाधिकारी या दायित्व जो मिला है, तो वो अगर अपने लिए करता है तो वो फेल हो जाता है, भले जितना अच्छा खिलाड़ी हो, लेकिन वो अगर टीम के लिए खेलता है, अपने देश के लिए खेलता है, अपने देश के लिए काम करता है, समाज के लिए काम करता है, वही उसको दायित्व अगला मिलता है। और <clears throat> भारतीय जनता पार्टी में एक दायित्व मिला है, वो मतलब वो नाम दिया गया है, लेकिन काम अपना अपना सभी लोगों ने करना है और सभी लोग अपना अपना काम करते हैं। टेम्परेरी होता है शाहीन जी, ये जो पद है वो टेम्परेरी होता है। जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया कि पंद्रह-पंद्रह साल से जो लोग लगे रहते तो वो मतलब बड़े पद में भी थे, आज छोटे पद में भी हैं, तो वो देख के ऐसा मायूस नहीं होते। वो देख के ये बोलते हैं कि it's a part of team. कभी क्या बोलते हैं, मोहिंदर अमरनाथ जो हैं, मोहिंदर अमरनाथ जी को कभी अंदर किया जाता था, कभी टीम में बाहर कर दिया जाता था, कभी अंदर कर दिया जाता था, लेकिन वो देश के लिए खेलते रहे। अंततः गत्वा वो उनको वो खेले, बहुत अच्छा खेले और हमने वर्ल्ड कप भी जीता। तो ऐसा नहीं है, तो अपना जो काम मिला है वो हम करते जाएं, लेकिन टीम के लिए करें, पार्टी के लिए करें, देश के लिए करें, वही काम आपका आप भले पद में रहें या ना रहें, लेकिन वही काम, वही वही जो चीज़ है, वही आपकी काउंट होती है, वरना और कोई चीज़ काउंट नहीं होती है।
सर आपका बहुत बहुत धन्यवाद। राजनीति से जुड़े सवालों के आपने जवाब काफ़ी बेबाकी से दिए, डायनासोर का भी विश्लेषण अच्छे से किया। <laughs> अगली बार हम फिर आपके साथ हाजिर होंगे।
जी, धन्यवाद।
तो ये थे केएस चौहान सर। जी हाँ, ये किसी परिचय के मोहताज तो हैं नहीं, पहले भी ये काफ़ी जानकारियाँ राजनीति की दे चुके हैं मीडिया प्रभारी रह करके, और अब ये जिला उपाध्यक्ष हैं। और किस तरह की इनकी रणनीति रहेगी, पार्टी के लिए किस तरह कार्य करेंगे, और इन्होंने चार सीटों पर कब्जा जमाने की जो बातें कही है उस पर कितना खरा उतरेंगे। तब तक देख रही, नमस्कार।